हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस चैनल पर। आज बनाएंगे सबका पसंदीदा, छोटे हो या बड़े हो सबको बहुत पसंद आता है और खाने में बहुत टेस्टी भी लगता है। तो इस टेस्टी टेस्टी रेसिपी को आज घर में बनाएंगे बहुत ही आसान तरीके से, बहुत ही मज़ेदार। तो यहाँ ले लेंगे आलू, मैंने यहाँ तीन लिए हैं जिनको छील लिया है और धो धा के मैंने यहाँ रेडी कर लिया है। अब इसको कोई साफ़ सुथरे कपड़े से या रुमाल से अच्छे से पोंछ लेंगे ताकि इसमें पानी ना रहे। और जितने भी आप आलू लेना चाहते हैं उतने आप ले सकते हैं फ्रेंड्स, में कोई भी नाप तोल नहीं है भाई, जितना खाना हो उतना लीजिए। तो बस पोंछ पाछ के हमने इसे रख लिया है और अब आती है काटने की बारी। तो एक एक आलू को लेंगे। अब काटने के तरीके फ्रेंड्स मैं आपको यहाँ दो बताऊंगी, तो आपको जो इजी लगे आप कर सकते हैं। तरीके तो बहुत सारे होते हैं लेकिन मैं आपको इजी तरीका बताऊंगी। तो यहाँ क्या करना है, आपको लंबे स्लाइस में इसे काट लेना है, दो टुकड़े कर लेना है। और आप क्या करेंगे, जो उसका थोड़ा सा किनारे वाले पार्ट है उसको भी हम काट लेंगे ताकि जो हम इसके लच्छा नमकीन बनाएं वह इक्वल बराबर आ जाए। तो देखिए ऐसे कर लेंगे दोनों साइड से। और अब इसके हम छोटे से मतलब बड़े बड़े से थोड़े से जितने भी इसमें आलू में आते हैं उसी टाइप से इसे हम काट लेंगे। तो देखिए इस तरह से कटेगा ये, तो मीडियम में इसे हम काटते रहेंगे। तो ऐसे में क्या है, जो इसकी शेप है ना बराबर आएगी, एक ही साइज़ की हमारी नमकीन बनेगी। तो इस तरह से कर लेंगे फ्रेंड्स। अगर आपका आलू बड़ा है तो आप बड़े बड़े स्लाइस भी काट सकते हैं। तो देखिए मैंने इस तरह से कर लिया और अब इसके हम तीन हिस्से कर लेंगे। ये देखिए दो मैं आपको करके दिखा रही हूँ, अब इसमें से हम तीन कर लेंगे। ये देखिए बारीक बारीक सी जो लच्छा नमकीन होती है, आपने खाई भी होगी कई बार आलू की, बिल्कुल वैसी ही बनेगी और वैसे ही बारीक बारीक से शेप इसे हम देंगे फ्रेंड्स। ये देखिए इस तरह से काट लेंगे। तो बस ऐसे करके हमें सबको ना रेडी कर लेना है। तो एक तरीका तो फ्रेंड्स ये है, दूसरा तरीका भी मैं आपको बताती हूँ। तो तरीके तो कई हैं, जो तरीका आपको इजी लगे वो तरीका कीजिए। ये तरीका भी आसान है, इसमें बराबर निकलेंगे हमारे। अब दूसरा तरीका ये है कि आलू ले लेंगे और आलू को क्या करेंगे हम, पहले जो इसका किनारे का पार्ट है उसे हम काट लेंगे ताकि हमारा शेप में ना बिगड़े। ये देखिए, और आप क्या करेंगे, गोल गोल स्लाइस में इसे काट लेंगे, जैसे हम काटते हैं पकौड़ों के लिए वैसे इसे काट लेंगे। देखिए इस तरह से, और काटना हमें मीडियम है, ना ही पतला ना ही मोटा, इस तरह से काट लेंगे। और फिर एक एक स्लाइस को पकड़ेंगे और उसकी बारीक बारीक से हम काट लेंगे इस तरह से। तो ये तरीका ज़्यादा इजी है फ्रेंड्स, बहुत इजी से बन जाएगा और फटाफट आप इसे कर भी सकते हैं। इसमें आपको कोई भी कटर की ज़रूरत नहीं है, तो आप इसे नाइफ़ की सहायता से बारीक बारीक सा भी काट सकते हैं। ये देखिए इस तरह से जितना बारीक काटना चाहते हैं उतना बारीक काट सकते हैं। अगर आप मोटा रखना चाहते हैं तो मोटा भी रख सकते हैं। देखिए कितना बारीक बारीक मैं इसे काटी हूँ। तो इस तरह से कर करना हमको फटाफट, स्टोर नहीं करना है, बस फटाफट एक आलू का किया और उसे तल लीजिए। तो यहाँ क्या करना है, तलने से पहले हमें डाल देनी है इसमें मिर्ची, लाल मिर्ची, और फिर डाल देंगे इसमें नमक।
और फिर डाल देंगे इसमें हल्दी। तो अब डालेंगे हम इसमें कॉर्नफ्लोर या फिर आप यहाँ अरारोट का पाउडर भी डाल सकते हैं। तो दो चम्मच मैंने यहाँ डाल दिए फ्रेंड्स। तो बस यही चीज़ें मैंने इसमें डाली हैं। अगर आप इसे थोड़ा स्पाइसी बनाना चाहते हैं तो यहाँ अमचूर पाउडर, चाट मसाला, काली मिर्च का पाउडर भी ऐड कर सकते हैं। तो बस अब क्या करना है, इसे ऐसे कर लेना है रेडी और थोड़ा सा हाथों से भी ऐसे कर लेंगे ताकि अच्छे से मिल जाए। और बस अभी हो चुका है रेडी फ्रेंड्स। तो अब क्या करना है, हमें जाना है तेल की तरफ। तो जो हमारा तेल है उसका जो मीडियम फ्लेम होना चाहिए गैस का, इसको हम मीडियम फ्लेम में और मीडियम टू हाई फ्लेम में इसे करेंगे फ्रेंड्स, क्योंकि आलू लो फ्लेम में ना तेल जल्दी से वो हो जाता है उसमें। तो बस डालकर और फ्लेम को हम यहाँ मीडियम कर देंगे और मीडियम फ्लेम में इसे अच्छा सा करारा होने तक इसे हम तलेंगे, क्योंकि इसमें हमने अरारोट पाउडर या कॉर्नफ्लावर बोल तो इनमें से कुछ भी जब हम डालते हैं ना तो थोड़ा सा करारे से हो जाते हैं, खाने में बहुत मज़ेदार आता है। तो फ्रेंड्स इस रेसिपी को आप फिंगर चिप्स या फिर आप फ्रेंच फ्राई या फिर आप लच्छा नमकीन भी बोल सकते हैं। खाने में बहुत टेस्टी होती है और मैक्सिमम सबको बहुत पसंद आती है, चाहे हम बड़े हों चाहे हमसे छोटे हों या बिल्कुल बच्चे हों, उनको बहुत पसंद आती है। तो बस ऐसे करके हम उलट पुलट करके इसे करारा होने तक इसे हम कर लेंगे और फिर इसको हम निकाल लेंगे। तो गर्मा गर्म इसको आप सर्व कर सकते हैं फ्रेंड्स। ये देखिए, तो इसे बहुत बारीक बारीक में भी आप काट सकते हैं और जैसे हम फ्रेंच फ्राई बनाते हैं थोड़ा मोटा मोटा थोड़ा बड़ा बड़ा बनाते हैं, तो आप वैसा भी कर सकते हैं। तो जो आपको अच्छा लगे आप कर सकते हैं फ्रेंड्स। तो मैं फ़िलहाल यहाँ जो आलू लच्छा नमकीन बनाने जा रही हूँ, बिल्कुल सिंपल से बना रही हूँ फ्रेंड्स। कोई इसमें मूंगफली ऐड नहीं करूँगी, कोई ड्राई फ्रूट ऐड नहीं करूँगी। तो आप यहाँ पर अगर ऐड करना चाहते हैं तो मूंगफली को भी तल सकते हैं, ड्राई फ्रूट को भी तल सकते हैं। तो देखिए ये रेडी हो चुका है, एक पैच हमारा रेडी हो चुका है फ्रेंड्स और कलर भी कितना सुंदर आया है और इसका साउंड सुनिए, साउंड भी बहुत अच्छा आया है। तो दूसरा मैं आपको करके दिखाती हूँ। तो उसमें अगर आप जैसे मूंगफली, कड़ी पत्ता डालना चाहते हैं तो मैं आपको दिखाती हूँ। दूसरा फटाफट डालेंगे और फ्लेम हमारा यहाँ मीडियम टू हाई रहेगा और डालकर फटाफट इसे जब तक करते रहेंगे जब तक कि क्रिस्पी नहीं हो जाता। तो बस ऐसे करके उलट पुलट कर कर इसे हम रेडी कर लेंगे। फ्रेंड्स अगर आप फेस्टिवल में कुछ नमकीन मीठा बनाना चाहते हैं तो मैंने अपने इस चैनल में काफ़ी सारी वीडियो डाली हुई है, प्लीज़ चेकआउट ज़रूर कीजिएगा। अगर बनाने की शौकीन है और खाने की शौकीन भी है और खिलाने की शौकीन भी है तो चेकआउट ज़रूर कीजिएगा। आपको काफ़ी सारी नमकीन की रेसिपी इसमें मिल जाएगी, जैसे आलू भुजिया सेव, आटा भुजिया सेव, चावल भुजिया सेव, सूजी भुजिया सेव, काफ़ी सारे बेसन भुजिया सेव, काफ़ी सारी मिल जाएगी आपको। तो देखिए मैंने इसमें साथ में साथ कड़ी पत्ता भी डाल दिया था, तो कड़ी पत्ता भी इसके साथ साथ हो गया है। आप यहाँ साथ साथ मूँगफली भी डाल सकते हैं। तो ये है रेडी हो चुकी है हमारी आलू लच्छा नमकीन, जिसे हम फिंगर चिप्स या फिर आप इसे फ्रेंच फ्राई भी बोल सकते हैं। तो आपको कैसी लगी ये रेसिपी फ्रेंड्स, हमें ज़रूर बताइएगा। अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और मेरे चैनल पर अगर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करके जाइएगा। तो मिलेंगे आपसे अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ।